जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lalkitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके सपने यूट्यूब चैनल और Facebook पेज पर। 2024 की शुरुआत होने जा रही है। कुछ योगों का निर्माण साल की शुरुआत में होने वाला है। चर्चा करेंगे कि कैसा रहेगा आपके लिए नया साल। मेष राशि से लेकर मीन राशि तक सभी राशियों की बात इस वीडियो के माध्यम से होगी आज। इस बार जो नया साल है वो कुछ शुभ संयोग में शुरू होने वाला है। हालांकि 2024 शनि का साल है, कर्म का साल है, मेहनत का साल है, ये ध्यान रखिएगा आप। कई ग्रहों के गोचर से कई शुभ संयोग भी बन रहे हैं। साल के पहले दिन गज केसरी योग बन रहा है। देवताओं के गुरु बृहस्पति मेष राशि में विराजमान हैं और वहीं चंद्रमा सिंह राशि में विराजमान रहेंगे, इसलिए गुरु की सीधी दृष्टि चंद्रमा पर पड़ रही है, जिससे गज केसरी योग का निर्माण हो रहा है वर्ष के पहले दिन। 31 दिसंबर 2023 को गुरु मेष राशि में वक्री अवस्था में मार्गी हो रहे हैं, वक्री अवस्था से मार्गी हो रहे हैं, माफ कीजिएगा। ऐसे में गजलक्ष्मी राजयोग का निर्माण हो रहा है। इसके साथ ही 1 जनवरी 2024 को सुबह तीन बजकर इकतालीस मिनट से आयुष्मान योग का निर्माण हो रहा है। इस योग के बनने से सभी 12 राशियों पर इक्वल प्रभाव पड़ेंगे। कौन सी राशि में कौन सा शुभ योग बनेगा, आइए चर्चा करते हैं विस्तार से। केंद्र त्रिकोण राजयोग की हम बात करेंगे सबसे पहले। मेष राशि के जातकों के लिए केंद्र त्रिकोण राजयोग अत्यंत शुभ रहने वाला है। मेष राशि के जातकों को आत्मविश्वास बढ़ेगा, उनके करियर कारोबार में खूब लाभ होना होता दिख रहा है। और इस राशि वाले लोगों के लिए, इस राशि वाले जातकों के लिए एक बात बहुत महत्वपूर्ण है कि उनके सारे रुके काम बनने शुरू हो जाए। दूसरा योग है शश योग। वृषभ राशि के जातकों के लिए टेंथ हाउस में शश योग बन रहा है, दसम भाव में बन रहा है, जिससे नौकरी, करियर, व्यापार में उन्नति मिलेगी, सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी, परिवार में शांति रहेगी, पिता की तरफ से भी कोई खुशखबरी मिल सकती है। मालव्य राजयोग, मिथुन राशि में मालव्य राजयोग टेंथ हाउस में बन रहा है, इसलिए इस राशि के जातकों को भी सुखों की प्राप्ति होगी। छात्रों को उच्च शिक्षा पाने का जो सपना है वो पूरा हो सकता है। काफी समय से जो पैसा कहीं अटका हुआ है उसके आने के आसार बन सकते हैं। पिता की सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखें। मालव्य योग अगेन दोबारा से कर्क राशि में मालव्य योग नाइन्थ हाउस में बन रहा है। इस राशि के जातकों की किस्मत को जो चमका सकता है वो मालव्य योग ही चमका सकता है 2024 में। आर्थिक लाभ मिलेगा, पैसों की तंगी से राहत मिलेगी। आपके द्वारा जो मेहनत की गई है उसका फल इस साल में आपको मिल सकता है। जो पुरानी मेहनत आपकी चली आ रही है उसके रिजल्ट सब मिलेंगे आपको। केंद्र त्रिकोणीय राजयोग, सिंह राशि के जातकों को केंद्र त्रिकोणीय राजयोग से बहुत लाभ होगा। ऐसे में इस राशि के जातकों को लंबी दूरी की यात्रा करने के साथ साथ भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। रुके हुए काम भी आने वाले समय में पूरे होने वाले हैं। मानसिक तनाव से मुक्ति मिल सकती है।
मालव्य योग कन्या राशि में मालव्य योग सेवंथ हाउस में बन रहा है, जो आपके लिए अनुकूल साबित होगा। आपको यश कीर्ति की प्राप्ति होगी, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। अगर कोई व्यापार करते हैं तो अच्छा रहेगा, बस थोड़ा सतर्क रहें। बहुत कुछ बड़े लोगों से आपका संपर्क हो सकता है। रोचक योग तुला राशि के जातकों के लिए फोर्थ हाउस में और सेवंथ हाउस में रोचक योग रहेगा, जिससे आने वाले साल में तुला राशि के जातकों की किस्मत चमक उठेगी। इस समय आपको आकस्मिक धन की प्राप्ति हो सकती है, साथ ही इस समय रोग या चोट से भी मुक्ति मिल सकती है। मालव्य योग वृश्चिक राशि के जातकों के लिए सेवंथ हाउस में मालव्य योग रहेगा, जिससे लाभ ही लाभ होगा। व्यवसाय में बहुत लाभ होगा, नौकरी में लाभ होगा, पार्टनर से रिलेशनशिप अच्छी रहेगी आपकी, कोई प्रॉपर्टी में आप लाभ कमा सकते हैं इस समय पर, कोई नया वाहन आप खरीद सकते हैं इस साल में। केंद्र त्रिकोणीय राजयोग, धनु राशि में गुरु का गोचर, केंद्र त्रिकोणीय राजयोग का भरपूर साथ मिलेगा, भरपूर लाभ आपको मिलेगा। इस समय आपको पौत्र या पुत्र का सुख या कहें तो संतान सुख में हो सकता है। मालव्य योग मकर राशि के जातकों के लिए दसम भाव में मालव्य योग रहेगा, जो मकर राशि वालों की किस्मत चमकाएगा, मान सम्मान की प्राप्ति कराएगा। जो लोग अविवाहित हैं उनका रिश्ता पक्का हो सकता है। शश योग कुंभ राशि के जातकों के लिए आपकी राशि में शश योग रहेगा, जिससे इस, इस व्यक्ति के जो इस राशि से संबंधित व्यक्ति हैं, कुंभ राशि से संबंधित, उनके वारे न्यारे हो सकते हैं। बस थोड़ी सी मेहनत ज्यादा कर लीजिएगा आप, आपको आर्थिक लाभ मिलेगा, आय के नए स्रोत बन सकते हैं। भद्र योग मीन राशि के जातकों के लिए फोर्थ हाउस चौथे भाव में और सेवंथ हाउस यानी सातवें भाव में भद्र योग रहेगा, जिससे मीन राशि के जातकों के सितारे चमकेंगे। बिजनेस में खूब मुनाफा कमाएंगे आप। कार्यस्थल पर आपको कोई नई जिम्मेदारी मिल सकती है। मां की तरफ से भी कोई खुशखबरी अवश्य मिलेगी। आप सब ध्यान रखिएगा। आप सबको शुभकामनाएं अंग्रेजी नववर्ष की। फिर मिलेंगे। जय श्री राम।